नमस्कार दोस्तों, आज फिर से हम हाजिर है एक लॉज में। तो ये जो लॉज है ये गोपालपुर में है और इसमें बहुत सारे रूम खाली है। तो बहुत सारे दोस्त हमें कांटेक्ट करते हैं कि उनको लॉज चाहिए और वो और वो दीपावली के बाद आ रहा है। तो हमने सोचा कि एक दो और लॉज की वीडियो बनाया जाए। तो आज हम आए हैं गोपालपुर इस लॉज में। इस लॉज में अभी इस वक्त जो भी रूम खाली है आपको दिखाएंगे और इसमें बहुत सारे एस्पायरेंट्स भी रह रहा है, यूपीएससी एस्पायरेंट, एसएससी एस्पायरेंट। उन लोगों से हम डायरेक्ट बात करेंगे कि इस लॉज का क्या माहौल है और कैसे रह रहा है इस लॉज में, रेंट क्या है, बाकी और भी तमाम सारे बातें इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। तो आप वीडियो को अंत तक देखिए, वीडियो को एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब भी कीजिए the student Saviour YouTube channel को, ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और इंस्पायरिंग वीडियो सबसे पहले मिलने के लिए। तो अभी चलिए हम आपको दो तीन रूम दिखा देंगे और रूम में अभी जो भी एक्सपीरियंस मौजूद है उनसे भी बात करेंगे। हाँ भाई, अच्छा भैया आप वो खाना बना रहे हो आप? अच्छा, अंदर आ सकता हूँ ना? तो चलिए थोड़ा बात कर लेते हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जो कि लॉज में रूम लेना चाह चाहते हैं, तो उनके लिए हम वीडियो बनाते हैं, उनके उनको हम हेल्प करते हैं। तो आप इस लॉज में कब आए हैं?
जी मैं तो कल ही आया हूँ।
अच्छा, आप कल ही आए हो।
जी।
तो आपको इस लॉज का पता कैसे चले और आप रेंट कितना दे रहे हो?
मैं भी एक यूट्यूब पर देख ही आया हूँ और पता करते ही यहाँ पर आए और मालिक से बात किया और दो हज़ार रुपये में ये रूम मिल गया।
अच्छा, आ, तो इसका रेंट दो हज़ार बताया गया है मम ओनर ने, है ना?
जी।
तो आपको कैसा लगा इस लॉज के आसपास की माहौल क्या है?
ये पढ़ने के लिए अच्छा है, यूपीएससी एस्पिरेंट के लिए अच्छा है।
हम्म।
भाई लोग चाहते हैं तो आकर देख ले और अच्छा है, हमको तो अच्छा लग रहा है इसीलिए।
अच्छा अच्छा, तो इस लॉज का अभी इस रूम में आप रहोगे तो खाना पीने की क्या व्यवस्था है? खाना पीना तो इसमें मिलेगा नहीं।
जो जिसको खाना नहीं है वो बगल में बन रहा है, टिफिन पहुंचा देते हैं। दूसरा कोई नदी जिसका मन है वो बनाए हमारे तरह। हम बना हाँ जी, हम खुद बनाते हैं।
आप आप खुद बनाते हो? अच्छा अच्छा, तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये नीचे इन्होंने किचन का सेटअप लगाया हुआ है, दिखा दो नीचे। तो आप देख सकते हो ये खुद खाना बनाते हैं। अगर आप खुद खाना नहीं बनाओगे तो आप टिफ़िन भी लगा सकते हो बाहर से, है ना?
हाँ जी, यहाँ पर बगल में भी मिलता है, आप दिखा सकते हैं। और हाँ हाँ, बगल में टिफिन मिलता यहीं पर पीछे।
बगल में टिफ़िन मिलता है बगल में? कहाँ पे?
पीछे मिलता है।
अच्छा तो
जो आप चाहें तो टेस्ट करके दूसरा से भी मंगा सकते हैं, वो घर पर डिलीवरी करता है। देखिए भाई लोग वहाँ पर मंगाए हैं।
हाँ हाँ, तो चलिए फ्रेंड्स और भी यहाँ एक्सपीरियंस है तो आपको एक बार 360 में रूम दिखा देते हैं।
हाँ।
आप रूम देख लीजिए, ये रूम का कुछ नज़ारा है।
फ्रेंड्स अभी हम चल रहे हैं दूसरे रूम में, तो चलिए देखते हैं उस रूम में, उस रूम का क्या कंडीशन है।
कुछ नहीं स्टडी कर रहा था।
अच्छा, आप पढ़ाई कर रहे थे, सॉरी यार थोड़ा सा डिस्टर्ब कर दिया आपको। तो भैया आप इस लॉज में कितने दिनों से रह रहे हो?
हाँ हो गए मुझे पंद्रह सोलह दिन आए हुए यहाँ पे।
पंद्रह सोलह दिन हो गया है। तो आपको इस लॉज का माहौल कैसा लगा?
बहुत ही शांतिपूर्वक माहौल है और पढ़ाई लायक है और कोई भी डिस्टर्ब नहीं है यहाँ। अपन खुद ही कर सकते हैं कमरे में बैठ के अकेले पढ़ाई।
अच्छा, आप आ, किस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते हो?
मैं यूपीएससी की प्रिपरेशन करता हूँ और जयपुर से आया हूँ।
आप जयपुर से हो?
हाँ।
अच्छा, तो आ, इस रूम का आप रेंट कितना दे रहे हो?
मैं तो मुझे तो दो हज़ार के लिए बताया गया है और दो हज़ार ले हैं अभी।
हम्म हम्म। और इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी बिल, फिर पानी, फिर खाना पीना, ये सब का व्यवस्था किया किया है आपने?
हाँ पानी के लिए तो यहाँ फ्री में मिलता है और इलेक्ट्रिसिटी बिल आठ रुपये यूनिट लेते हैं भैया।
अच्छा।
खाने के लिए तो मैं खुद बनाता हूँ अभी जो मैं अभी कोचिंग नहीं ले रहा हूँ तो मैं खुद बनाता हूँ और सेल्फ स्टडी कर रहा हूँ और मेस भी है इधर आप मेस से भी मंगा सकते हैं या फिर टिफ़िन लगवा सकते हैं और बहुत ही अच्छा सुविधा है।
हाँ, तो आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो? हम्म हम्म। अच्छा अच्छा, बहुत बढ़िया, आपको बहुत बहुत धन्यवाद हमें टाइम देने के लिए।
Thank you thank you.
Thank you. तो इनका भी रूम थ्री सिक्सटी में एक बार दिखा दो क्या क्या है रूम में, क्या नहीं है, सब दिख जाएगा। तो दोस्तों चलिए अभी ऊपर चलते हैं सेकंड फ्लोर में। ये था फर्स्ट फ्लोर का रूम, इसमें बहुत सारे रूम खाली है, आप ले सकते हो। इधर आप देख सकते हो, इधर बालकनी है, ठीक है। इधर दो दो बाथरूम लगे हुए हैं, इधर भी एक बाथरूम है और इस साइड में भी एक बाथरूम है और उस साइड में टॉयलेट है। इस लॉज के दोनों तरफ बालकनी है, दोनों तरफ से खुला हवा चलती है। और बाकी अभी हम सेकंड फ्लोर में चलेंगे, सेकंड फ्लोर में जो भी रूम है आपको दिखा देंगे। और जो भी सेकंड फ्लोर में जो भी स्टूडेंट्स अभी इस वक्त मौजूद है उनसे भी आपको बातें कराएंगे और आपको बताएंगे कि इस लॉज में कैसा माहौल है और रूम रेंट कितना है, कैसे एक्सपीरियंस इस लॉज में पढ़ते हैं और कौन-कौन से एक्सपीरियंस पढ़ते हैं, यूपीएससी, एसएससी, बैंकिंग, ठीक है ना। तो आपको डिटेल्स में बताएंगे, आप हमारे साथ ऊपर आइए, आइए हमारे साथ।
तो फ्रेंड्स इस टाइम हम सेकंड फ्लोर में है। ये सेकंड फ्लोर की रूम है। तो आप देख सकते हो दोनों साइड में रूम है। अभी हम चलेंगे एक एस्पिरेंट्स के रूम में, उनसे बात करेंगे। हाँ भैया, कैसे हो? अच्छा, आपसे दो मिनट बात करते हैं।
हाँ।
तो आप इस लॉज में कब आए थे?
मैं आया था ट्वेंटी बीस तारीख को।
अच्छा, बीस तारीख को आए थे आप। तो आप रेंट कितना दे रहे हो इस लॉज, इस रूम का?
मैं दो हज़ार रुपये इसका रेंट दे रहा हूँ और बिजली का बिल अलग से।
अच्छा, और खाना पीने की क्या सिस्टम है?
खाना पीना मैं बाहर से खाता हूँ मेस से।
अच्छा, मेस से कितने रुपए देते हो?
हाँ चौबीस सौ रुपये मंथली।
कितने टाइम के लिए?
दो टाइम्स के लिए।
आपको मतलब कैसा लगा इस लॉज के आसपास की माहौल? स्टूडेंट्स रहते हैं कि नहीं?
हाँ स्टूडेंट्स रहते हैं इसका माहौल बहुत अच्छा लगा और यहाँ पे फैसिलिटी बहुत अच्छी है और साफ़ सफ़ाई बहुत अच्छी रहती है इसमें।
अच्छा अच्छा।
हाँ।
और अब अगर कोई चाहे दो लड़के एक साथ रहना रूम में रह सकते हैं ना?
हाँ दो लड़के रह सकते हैं।
रेंट सेम होगा?
रेंट बढ़ जाएगा।
रेंट कितना बढ़ेगा?
रेंट ट्वेंटी फाइव हंड्रेड हो जाएगा।
पाँच सौ रुपये बढ़ जाएगा दोनों मिला के।
पाँच सौ रुपये हाँ पाँच सौ रुपये बढ़ जाएगा।
और जो भी इलेक्ट्रिसिटी बिल है दोनों को मिला कर देना पड़ेगा।
हाँ दोनों को मिला के देना पड़ेगा पाँच सौ रुपये बढ़ जाएगा बिल।
अच्छा, तो अभी आप सिंगल रह रहे हो?
हाँ।
बहुत बढ़िया। तो इनका रूम थोड़ा सा दिखा दो। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इनका रूम का आ, कुछ नज़ारा इस तरह का है। इस तरह इसने सेटअप किया है। आप अगर चाहो तो इसमें बेड लगवा सकते हो, आ, बाहर से रैक ला सकते हो, बुक्स रैक ला सकते हो, चेयर टेबल, आप अपने हिसाब से रूम का डेकोरेशन कर सकते हो। तो अगर अपने हिसाब से डेकोरेशन करोगे तो अच्छा लगा। तो भाई थैंक यू आपको। तो चलिए और एक दो रूम आपको दिखा देते हैं। इधर भी और रूम है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इस सेकंड फ्लोर में इस तरह का और भी बहुत सारे रूम है जो कि अभी खाली है। आ जाओ इधर आ जाओ, खाली रूम दिखा देते हैं। ये भी रूम खाली है, आप देख सकते हैं, लॉक लगा हुआ है। और बाकी इधर भी और रूम है, ये भी खाली है, ये भी खाली है, आप देख सकते हो। तो आप अगर रूम लेना चाहते हो तो आप इस लॉज में ले सकते हो। बहुत सारे रूम खाली पड़ा हुआ है अभी, ठीक है। अभी हम चलेंगे थर्ड फ्लोर में। थर्ड फ्लोर में जो भी रूम है आपको दिखा देंगे।
सभी रूम एक जगह जैसे ही है।
हम्म, हम्म।
यहाँ पर सभी रूम एक जैसे ही है।
और यहाँ पर जितने भी रूम देख रहे हो आप सभी एक जैसा ही रूम है, एक ही साइज़ के है। तो ये डिपेंड करता है आपके ऊपर, आप रूम को कैसे डेकोरेशन करते हो, ठीक है। चलिए अभी थर्ड फ्लोर में चलते हैं। थर्ड फ्लोर में कुछ एसएससी एस्पायरेंट्स भी है, यूपीएससी एस्पायरेंट्स भी हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स हर एक फ्लोर पे गेट है, ठीक है, सेफ्टी सिक्योरिटी के लिए। जैसे कि आपको हमने नीचे भी दिखा दिया था, नीचे फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर में, ये है थर्ड फ्लोर। यहाँ पर अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स अभी रह रहे हैं, तो उनसे भी हम बात करेंगे। तो फ्रेंड्स इस टाइम हम थर्ड फ्लोर पे है, हम चल रहे हैं एक और रूम में। आइए देखते हैं ये स्टूडेंट्स अभी क्या कर रहे हैं।
तो देख सकते हैं आप, ये लोग पढ़ाई कर रहे हैं अभी और तीन तीन फ्रेंड्स है एक ही रूम में और आप इस रूम का सेटअप भी देख सकते हो। भैया आपका नाम क्या है?
मनोज कुमार।
अच्छा, आप कहाँ से हो?
यूपी संभल।
यहाँ कब से हो?
दो हज़ार उन्नीस।
अच्छा, आप किस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते हो?
S S C C G L.
अच्छा, बहुत बढ़िया, धन्यवाद आपको।
आपको भी धन्यवाद।
भैया आपका नाम क्या है?
हाँ प्रकाश।
अच्छा, आप कहाँ से हो?
यूपी संभल।
अच्छा, आप किस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो और इस लॉज का माहौल आपको कैसा लगा?
अच्छा है बहुत अच्छा सबसे। हवा आती है पीछे खुला हुआ है और अच्छा लगता है।
हाँ हाँ। अच्छा, और आप लोग खाना भी नहीं किया, व्यवस्था किया है?
नहीं टिफ़िन आता है।
आप लोगों का टिफ़िन आता है कितने टाइम का?
दोनों टाइम चौबीस सौ रुपये में।
अच्छा अच्छा, बहुत बढ़िया।
हाँ।
आप किस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो?
C G L C G L.
S S C C G L क्या?
हाँ S S C C G L.
अच्छा, एक और भाई है इधर, इनसे भी हम बातचीत करेंगे। एक्सक्यूज़ मी भैया।
हाय।
अच्छा, आप इस लॉज में कितने दिनों से रह रहे हो और आप किस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो?
सर हमें लगभग एक साल हो गया। और
अच्छा, यहाँ इस लॉज के आसपास क्या क्या सुविधाएँ हैं?
लॉज के आसपास सुविधा हर हर चीज़ की है मतलब यहाँ पे दुकानें वुकानें हर चीज़ है यहाँ पर।
अच्छा
हर घूमने के लिए भी अच्छा वो है।
अच्छा, आप लोग इस रूम में तीन तीन बंदे एक साथ रहते हो?
हाँ तीन बंदे एक साथ रहते हैं लेकिन वो वाले बंदे हैं वो भैया वो चले जाते हैं लाइब्रेरी लेकिन हम दोनों एक साथ में पढ़ते हैं यहीं पे।
हम्म। अच्छा, मतलब एक फ्रेंड ने लाइब्रेरी ज्वाइन ज्वाइन करके रखे है, कितने घंटे के लिए वो लाइब्रेरी जाते हैं?
हाँ। वो लाइब्रेरी जाते हैं मतलब ट्वेल्व आवर्स के लिए बारह घंटे के लिए जाते हैं लाइब्रेरी सुबह जाते हैं आठ बजे और रात के लिए आ जाते हैं आठ बजे।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म। तो आप रेंट कितना दे रहे हो इस रूम का?
दो हज़ार रुपये पर मंथ और इसका मतलब जो बिजली बिल है उसका पे हमें अलग से करना पड़ता है।
अच्छा अच्छा अच्छा, तो बिजली बिल कितना आता है?
लगभग वही तीन सौ चार सौ रुपये लगभग बिजली बिल हो जाता है लगभग इतना हाँ।
अच्छा, बहुत बढ़िया। जो लोग जो फ्रेंड्स पीजी अफोर्ड नहीं कर पाते, ठीक है, वो कहीं ना कहीं रूम लेने के रूम लेना चाहते हैं, तो उनको आप क्या कहना चाहोगे?
मतलब ऐसा रहेगा पीजी से बहुत अच्छा बेटर है यहाँ पे मतलब पीजी में सस्ता ही पड़ जाएगा थोड़ा बहुत मतलब वहाँ पे बहुत ज़्यादा रेंट रहता है लगभग सात हज़ार आठ हज़ार रुपये रहता है। यहाँ लगभग वही दो हज़ार रुपये में और थोड़ा बिल वगैरह रहता है तीन चार सौ रुपये का। और वहाँ से बेटर पढ़ाई होती है वहाँ पे मतलब पीजी लोग होते हैं बच्चे सब शोर मचाते हैं ज़्यादा और मतलब पढ़ाई नहीं हो पाती है और यहाँ पे अच्छा मतलब रूम पे रह के शांति से अच्छा महसूस होता है यहाँ पे पढ़ाई बहुत अच्छी तरीके से होती है।
अच्छा, ये बताओ, यहाँ पर पर्सन अगर दो तीन दो लड़के एक रूम में रहे, ठीक है, पर पर्सन कितना कॉस्ट आ जाएगा, कितना खर्चा आएगा महीने में?
ये। हाँ मतलब मतलब दो रहेंगे तो लगभग चौबीस सौ रुपये का रूम का हो जाएगा उनका और लगभग खाना वही पच्चीस सौ रुपये खाना मिलता है पर मंथली।
हाँ,
हाँ हाँ दोनों को मिला के।
चौबीस सौ दोनों को मिला के होगा ना रूम का, तो एक का बारह सौ।
हाँ एक का बारह सौ रुपये का वो हो जाएगा और लगभग पच्चीस सौ रुपये का खाने का टिफ़िन आता है यहाँ पे महीने का।
हाँ, खाना का
तो लगभग चार हज़ार रुपये लगभग मतलब उसके लिए यहाँ पे रहकर अंडरस्टैंड मतलब अच्छे रहेंगे मतलब।
बारह। बस चार हज़ार में हो जाएगा मंथली बजट।
हाँ चार हज़ार रुपये मतलब अच्छा हाँ पीजी में सात आठ हज़ार पड़ती हैं पीजी का बहुत वो मतलब पीजी में सात आठ हज़ार रुपये लेते हैं फिर ऊपर से खर्चा भी होता है तुम्हारा और ज़्यादा हो सकता है।
पीजी में तो सात आठ हज़ार पड़ते हैं।
लेकिन यहाँ पे आपके लिए मतलब चार हज़ार रुपये पैंतालीस सौ रुपये बेटर रहेंगे मतलब एक एक मतलब पर मंथ के लिए अच्छा रहेगा।
हम्म। अच्छा ये तो बहुत बढ़िया बात हो गया है ना बहुत मतलब बेनिफिट है स्टूडेंट्स के लिए है ना वो पैसा बचा सकते हैं और पढ़ाई में लगा सकते हैं।
हाँ स्टूडेंट के लिए। पैसा पढ़ाई में ला सकते हैं मतलब पैसे बचा सकते हैं और यहाँ से रह के मतलब कुछ लंबे सफ़र के लिए और कुछ पैसा बच सकता है।
हम्म हम्म।
मतलब ज़्यादा दिन रहना है, एक दो साल रहना है तो आपके लिए उस हिसाब से मतलब मैनेज करना होता है पैसे को तो हिसाब से बहुत बेटर है अच्छा है यहाँ रहना।
अच्छा बहुत बढ़िया।
हाँ।
आप लोगों से बातचीत करके अच्छा लगा।
थैंक यू धन्यवाद।
आप अगर रूम पे रहते हो ठीक है तो आपको चार पाँच हज़ार में मंथली बजट आ जाएगा। तो आपके लिए ये सस्ता पड़ेगा और आप पैसे भी बचा सकते हो और उसी पैसे से आप पढ़ाई पे लगा सकते हो। ठीक है, अगर आपको भी रूम लेना है तो स्क्रीन पे एक नंबर शो किया जाएगा, उस नंबर पे कांटेक्ट कीजिए और लॉज के रिलेटेड, रूम के रिलेटेड आपका जो भी क्वेरी और क्वेश्चंस हो, आप उस नंबर पे कॉल करके आप हमें बता सकते हो। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, हम मिलेंगे एक नया वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।